नान दिया है कि हमारे समाज में कुछ पारिवारिक संबंध धीरे-धीरे अद्रिश्व हो रहे हैं। पहले हर बच्चे के माता-पिता के अलावा चाचा, ताउ, बुआ, मामा, मौसी जैसे ठेरों रिष्टेदार हुआ करते थे। लेकिन अब ये सभी मानोव विलुप्त प्रजाती होते जा रहे हैं। भारती परिवारों में रक्त के कुल पांच रिष्टे समाप्त होने की कगार पर हैं। एक दो पीड़ी बाद संभवता ये सभी संग्रहाले में सजा दिये जाएंगे। केवल अंकल और आण्टी बचेंगे। इसे इस तरह समझा जा सकता है। यदि किसी दमपत्ती के दो पुत्र और दो पुत्री हैं तो उनके सभी पांच रिष्टे यानि ताउ, चाचा, बुवा, मामा और मौसी होंगे। यदि दो पुत्र हैं लेकिन पुत्री एक ही है तो उनकी जो संताने होंगी उनकी कोई मौसी नहीं होंगी। मा के बाद बच्चों की कोई सबसे सगी महिला होती हैं तो वो मौसी ही होती है। यदि किसी के एक पुत्र और दो पुत्री हैं तो चाचा और ताव के रिष्टे नहीं होंगे यदि एक बेटी और एक बेटा है तो उनकी संतानों का ना तो कोई चाचा होगा ना ताव ना मौसी यदि एक बेटा या एक बेटी होती है तो वो पूरी तरह से अकेला होगा माता पिता के बाद उसका कोई रक्त संबंधी नहीं होगा सिंगल चाइल फैमली को उनका निर्णे तीसरी पीड़ी यानि जिनके वो दादा दादी होंगे बुरी तरह प्रभावित करेगा उनका पौत्र या प्रपौत्र इस संसार में अकेला होगा उसे अपने रक्त के रिष्टे की आवशक्ता होगी तो इस पूरे ब्रह्मांड में उसका अपना कोई नहीं होगा इसलिए दम पत्ती को सिंगल चाइल के निर्णे पर गम भीरता से विचार करना चाहिए ये न केवल हमारे बच्चों को एकाकी जीवन जीने को विवश करेगा बलकि हमारी हिंदू परिवार व्यवस्था को भी नश्ट कर देगा पर्श्रमी देशों में सिंगल चाइल पॉलिसी भारत से पहले आरंभ हो गई थी वहाँ पर इसके भायावः परणाम सामने आने लगे हैं प्रिटिश होए द्वान देविद सेलबॉन ने एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है इसमें बताया गया है कि पर्श्रमी समाज पर इसलाम का अधिकार होता जा रहा है और इसका सबसे बड़ा कारण एक शक्तिशाली परिवार व्यवस्ता का अभाव है यूरोपी ये देशों में परिवार नाम की संस्था लगभग समाप्त हो चुकी है लोग विवाह करना पसंद नहीं करते उन समाजों में ऐसे बच्चों की संख्या बढ़ती जा रही है जिनें नहीं पता होता कि उनके पिता कौन है बुढ़े माता पिता को घर में रखने को कोई तैयार नहीं ओल्ड एज होम में उनका बुढ़ापा बीथता है यूरुपीय देशों में आज राजनीतिक दल परिवार को बचाने का वादा अपने चुनावी घोषना पत्र में करने लगे हैं आस्ट्रिलिया में तो फैमली फर्स्ट नाम से एक राजनीतिक दल भी बन गया है पश्ट्रमी देशों के समाज शास्यों की सबसे बड़ी चिंता ये है कि परिवार व्यवस्था को कैसे बचाया जाए इस सब के लिए उनके पास यही सुझाव है कि एक से अधिक बच्चे पैदा हो अब यही चुनोती भारती समाज के सामने भी खड़ी होने जा रही है क्या हम समय रहते सतर खो पाएंगे या हमारे साथ भी वही होगा जो पश्ट्रमी देशों के साथ हो रहा है